हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लैपटॉप के बारे में। और भाई ये जो चीज़ है ये आज की बेसिक नीड बन चुकी है हमारे लिए, आप बोल सकते हैं ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करने के लिए या फिर work from home करने के लिए। लेकिन भाई ये जो लैपटॉप्स हैं उनका प्राइस ये जो पेंडेमिक आई थी उनके बाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और जो हमारे इनकम है वो भी पहले के मुताबिक थोड़ी डाउन हो चुकी है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको top five best laptops बताने वाला हूँ जो आपको अंडर रुपीज़ थर्टी थाउजेंड में देखने को मिल जाएंगे 2021 में। इस वीडियो में आपको अंडर थर्टी थाउजेंड में एक बेस्ट वाला लैपटॉप दिलाकर ही मानूंगा। तो चलो यार फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले जितने भी लैपटॉप्स मैं आपको वीडियो में बताऊंगा उन सभी की Best Buying Links आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप जाके एक क्लिक में उन्हें डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं बिना कोई सर्चिंग वगैरह करें। और ज़्यादा कोई आपको Queries हुई तो इंस्टाग्राम पर आप मुझे डीएम कर देना, मैं तुरंत रिप्लाई कर दूंगा। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं लास्ट से। तो पांचवें नंबर पर हमारी लिस्ट में जो लैपटॉप आता है वो आता है लेनोवो की तरफ से, Lenovo Thinkpad E14। और भाई इस लैपटॉप की खास बात यह है आपको बहुत ही अच्छा बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। तो अगर आप लैपटॉप ढूंढ रहे हैं work from home या फिर ऑनलाइन क्लासेस के लिए तो ये लैपटॉप आपके लिए बेस्ट हो सकता है। और साथ में इसमें आपको रैपिड चार्ज का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऑप्शन यानी फीचर देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से आप अपने लैपटॉप को ज़ीरो टू एटी परसेंट सिर्फ एक घंटे में चार्ज कर सकते हैं। तो यार ये काफ़ी अच्छी बात है। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 14 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। और यार इस बजट में फुल एच डी डिस्प्ले मिलना ही बड़ी बात है। और इसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा स्वीट और सिंपल है। और ये लैपटॉप बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है क्योंकि इसका वेट सिर्फ 1.6 किलोग्राम्स है। तो आप इसे ट्रैवलिंग वगैरह में भी कैरी आउट कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको इंटेल का I three tenth generation वाला प्रोसेसर मिल जाता है, जिसकी क्लॉक स्पीड है टू पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़। और साथ में इसमें आपको फोर जी बी की D D R four RAM मिलती है और वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क भी इसमें आपको मिल जाती है। और आप इसको फ्यूचर में रैम को बड़े आसानी से अपग्रेड कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से। और इसमें आपको इंटेल के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिलते हैं, तो आप work from home या फिर ऑनलाइन क्लासेस के लिए इसे बड़े आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ी बहुत जो गेम्स होते हैं वो आप लो सेटिंग्स पर आसानी से खेल सकते हैं। ओएस की अगर हम बात करें तो इसमें आपको विंडोज़ टेन प्री इंस्टॉल नहीं मिलता है, इसमें आपको डॉस मिलता है, तो आपको अलग से वो करना पड़ेगा खुद अगर आता है, वरना कोई शॉप से करवाना पड़ेगा। पोर्ट्स की अगर हम बात करें तो इसमें आपको तीन U S B three point O वाले पोर्ट्स मिलते हैं, दो U S B two point O वाले पोर्ट्स मिलते हैं और एक एच डी एम आई वाला पोर्ट मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर आप एक ऐसा लैपटॉप ढूंढ रहे हो जिसकी आपको बहुत ही अच्छी बैटरी बैकअप मिले तो थर्टी थाउजेंड में ये बेस्ट लैपटॉप है। इसकी बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो बात करें अगले लैपटॉप की तो ये निकल के आता है डेल की तरफ से, Dell Inspiron 3595। और इसका जो प्राइस है करंटली 27,500 है अमेजोन पर। जो सीरीज़ है डेल की इंस्पायरन, ये खासकर अपनी ड्यूरेबिलिटी के लिए जानी जाती है।
सबसे पहले इसमें आपको AMD का सेवन जनरेशन वाला A six nine double two five वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है रेडियन आर फोर ग्राफिक्स के साथ में। तो ये मल्टीटास्किंग के लिए एक बेटर ऑप्शन हो सकता है और साथ में इसमें आप गेमिंग वगैरह भी काफ़ी अच्छी तरीके से कर सकते हैं। और साथ में इसमें आपको फोर जी बी की डी डी आर फोर वाली रैम देखने को मिल जाएगी और वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क भी मिल जाएगी और साथ में इसमें आपको रैम अपग्रेड के भी ऑप्शंस मिल जाएंगे, तो फ्यूचर में आप रैम को अपग्रेड कर सकते हैं। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 15.6 इंच का एच डी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा और जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि इस बजट में फुल एच डी वाला डिस्प्ले बहुत कम आता है। ओएस की बात करें तो इसमें आपको जेन्युइन विंडोज़ 10 प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है और एम एस ऑफिस का स्टूडेंट एडिशन भी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। और साथ में बोनस इसमें आपको मैकेफी एंटीवायरस का 15 मंथ्स का एक्टिवेटेड लाइसेंस भी मिल जाएगा, तो आपका जो लैपटॉप है वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर रहेगा। पोर्ट्स की बात करें तो इसमें आपको सारे ही पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, Bluetooth port, LAN port, WiFi port, card reader और यहाँ तक कि आपको डेडिकेटेड वेब कैम भी देखने को मिल जाएगा। और बैटरी बैकअप की बात करें तो इसमें आपको 4 से 6 घंटे के बीच में बैटरी बैकअप एवरेज देखने को मिल जाएगा। तो ये भी एक बेस्ट लैपटॉप हो सकता है अंडर थर्टी थाउजेंड मल्टीटास्किंग के लिए। तो इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर हमारी लिस्ट में जो लैपटॉप है वो है मेरे फेवरेट ब्रांड Asus की तरफ से और ये Asus Vivobook 14 ये आपको अराउंड थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में अमेजोन पर देखने को मिल जाता है और इसकी प्राइस रोज़ फ्लक्चुएट होती रहती है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स हैं उन्हें रोज़ डेली जाकर चेक करें, हो सकता है आपको एक बहुत ही अच्छा मैसिव प्राइस ड्रॉप के साथ ऑफर देखने को मिल जाए। तो प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको इंटेल का आई थ्री टेंथ जनरेशन वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, इस बजट पर जो सबसे बेस्ट प्रोसेसर है। और साथ में इसमें आपको इंटीग्रेटेड इंटेल के ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं और फोर जी बी की D D R four RAM मिलती है, वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क है, रैम अपग्रेड के भी ऑप्शंस हैं। डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको 14 इंच का फुल एच डी वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा जो इस बजट पर बेस्ट है। और Asus के लैपटॉप्स के साथ ये एक एडवांटेज रहता है कि आपको लैपटॉप को अनलॉक करने के लिए एक फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है, तो ये एक बड़ा एडवांटेज है। बैटरी बैकअप की बात करें तो इसमें आपको एवरेज 8 से 9 घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा और साथ में इसमें आपको फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और ओएस की बात करें तो इसमें आपको विंडोज़ 10 जेन्युइन वाला प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाएगा लाइफ टाइम वैलिडेशन के साथ में, लेकिन एम एस ऑफिस आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपको एम एस ऑफिस इंस्टॉल करना है तो आप मुझे इंस्टा पर डी एम कर सकते हैं, मैं आपको स्टेप्स गाइड कर दूंगा। तो ये भी अंडर थर्टी थाउजेंड में काफ़ी बढ़िया लैपटॉप हो सकता है, इसकी भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सेकंड नंबर पर हमारी लिस्ट में जो लैपटॉप आता है उसे मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा, क्योंकि आज की डेट में इसका जो प्राइस है वो है twenty nine thousand three hundred fifty Amazon पर। तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस वीडियो को देखने के बाद फटाफट से जाके चेकआउट करना, क्योंकि हो सकता है प्राइस बढ़ भी जाए। लैपटॉप आता है एच पी की तरफ से, Hp 15 db।
प्रोसेसर इसमें आपको AMD की तरफ से आने वाला Ryzen three thirty two hundred U देखने को मिल जाता है। इस बजट पर बेस्ट है और रेडियन थ्री के ग्राफिक्स के साथ में आता है। तो work from home, office work और जो भी क्लासेस हैं, स्कूल वर्क और यहाँ तक कि मीडियम वाली गेम्स भी आप इसे लो सेटिंग्स में रन करा सकते हैं। चार जी बी की इसमें आपको डी डी आर फोर वाली रैम देखने को मिल जाती है, वन टेराबाइट की मैसिव स्टोरेज है और अपग्रेड करने का भी आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सब कुछ बढ़िया है। वेट इसका टू के जी आपको देखने को मिल जाता है, एवरेज वेट है। तो यहाँ पर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। ओएस आपको इसमें जेन्युइन विंडोज़ 10 इंस्टॉल देखने को मिल जाता है पहले से ही लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में, और एम एस ऑफिस भी आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है, तो वर्ड वगैरह आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। तो लॉन्ग टाइम में आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम्स फेस करनी नहीं पड़ेगी। और इसमें आपको फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। आप इसे zero to fifty percent charge कर पाएंगे सिर्फ फोर्टी फाइव मिनट्स में, तो काफ़ी अच्छी बात है। बैटरी बैकअप इसमें आपको कंपनी क्लेम करती है, अगर हम माने तो थर्टीन आवर्स का मिल जाता है, जो कि एकदम इंसेन है। लेकिन रियल लाइफ यूजेज में आपको एट टू नाइन आवर्स का बैटरी बैकअप अगर मिल जाए तो भी काफ़ी अच्छी बात कहलाएगी। तो ये एक बेस्ट लैपटॉप हो सकता है अंडर थर्टी थाउजेंड हर एक पर्पज़ के लिए। तो इसकी भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, फटाफट से जाओ और चेकआउट करो। फर्स्ट नंबर पर हमारी लिस्ट में जो लैपटॉप आता है वो है Avita Pura। और अब इस लैपटॉप को मैं तभी रिकमेंड करूंगा जब आपको बताया गया चार लैपटॉप्स में से कोई भी पसंद ना आ रहा हो या तो फिर उनका प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ चुका हो, तभी मैं आपको ये लैपटॉप रिकमेंड करूंगा। क्योंकि मेरे को पता है आप में से नाइन्टी परसेंट लोग एविटा पे ट्रस्ट नहीं करेंगे क्योंकि ब्रांड का नाम सुना हुआ नहीं है, तो इसलिए मैं आपको तभी रिकमेंड करूँगा। अगर आप एविटा पे ट्रस्ट करते हो तो अच्छी बात है। प्रोसेसर आपको इसमें Ryzen three thirty two hundred U वाला देखने को मिल जाता है और इसमें आपको फोर्टीन इंच का फुल एच डी डिस्प्ले मिलता है और एट जी बी की रैम आपको इसमें देखने को मिल जाती है। इसका प्राइस है twenty eight thousand five hundred, मतलब भाई इस बजट पर और क्या ही चाहिए। टू फिफ्टी सिक्स जी बी का आपको इसमें एस एस डी मिलेगी। सिर्फ वन पॉइंट थ्री के जी का इसका वेट है, मतलब भाई इतना लाइट वेट होगा आप सोचा नहीं होगा आपने कभी। और इसमें आपको साथ में Windows ten home pre install मिलेगा एस मोड के साथ में, काफ़ी अच्छी बात है। बैटरी बैकअप आपको इसमें पाँच से छः घंटे का एवरेज देखने को मिल जाएगा। वहीं पर ग्राफिक्स की बात करें तो इसमें आपको ए एम डी का रेडियन थ्री वाला ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी बात है। पोर्ट्स की अगर हम बात करें तो इसमें आपको एक एच डी एम आई पोर्ट, एक यू एस बी थ्री पॉइंट ओ वाला पोर्ट मिलता है, दो टाइप ए वाले पोर्ट्स मिलते हैं और एक यू एस बी टू पॉइंट ओ वाला पोर्ट मिल जाता है। और मैं आपको रिकमेंड करूँ अगर आप इसमें वन टी बी के हार्ड डिस्क एक्स्ट्रा लगा देंगे तो ये अंडर थर्टी थाउजेंड में बेस्ट गेमिंग और वीडियो एडिटिंग लैपटॉप बन सकता है, अगर आपको अपग्रेड करना हो तो। ये वाला जो लैपटॉप है आपको twenty eight thousand five hundred rupees में देखने को मिल जाएगा अमेजोन पर। आज की डेट में बोल रहा हूँ, प्राइस वेरी हो सकते हैं, तो इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप डायरेक्टली से चेकआउट कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो ये थे दोस्तों top five laptops under thirty thousand जो आपको 2021 में देखने को मिल जाएंगे। इन सभी की बेस्ट बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, फटाफट से जाके चेकआउट कर लेना जो पसंद आता हो। स्टिल अभी भी अगर आप कंफ्यूज हो तो मुझे आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर देना, यहाँ पर आईडी आ रही होगी, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। अपने पर्पस और बजट के साथ मैसेज कर देना, मैं आपको बेस्ट वाला लैपटॉप सजेस्ट करके आपकी प्रॉब्लम दूर कर दूंगा। तो दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कर देना। टारगेट रखते हैं 45 लाइक्स का। साथ में अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलता हूँ आपसे इसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, स्टे सेफ।